दोस्तो बहुत-बहुत स्वागत है अपका हिंदी वीडियम के सबसे नमबर और चलब सुभम क्लासेस पर दोस्तो अगर आप क्लास 12 की स्टुडेंट हो तो आज की इस प्रेपर आपकोो बताऊंगा क्लास 12 के हिंदी की पीपर में से क्या-क्या बोर्ट एक्जाम 2021 के बोर्ट अम तक जरूर देखना है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना यहां पर देखो आपको जो सबसे पहले बोड़ एक्जाम से हट गया है सबसे पहले में वह बता रहता हूँ यहां पर गदेतु निदारिट पाट वस्तु कनाया लाल में इस प्रभाकर रॉबेट नर्सिंग हो में यह हटा दिया गया है हर संकर परसाई निंदार रस इसको हटा देख गया है गद्दे से ठीक है काव यह तो निदारिट पाट पुस्तक से मैथली स्रड़ गुप्त गीत जैसंकर प्रसाथ और सुमित्ता नन्पन और रामधारी सिंग दिनकर ठीक यह आपके काव से हटा दिये गया है वही कथा साईत से जो आपको निदारिट पेश्टक से दो चप्टरट आएगा है सिवानी और लाटी वही संस्खी थी तो निदारिट पाट पुस्तक से आपता Hä получard पर जातक कथा 2021 के बोर्ट पर इच्छा में नहीं आएगा ठीक है जो नहीं आएगा उसके बारे में क्यों तनी चर्चा करना अब जो बात करते हैं जो 2021 के बोर्ट पर इच्छा में आएगा तो अब एक तम ध्यान प्रूवग आप देखो ठीक है सबसे पहले आपका question number 1 आएगा हिंदी गद साहित का इतियास यानि आपको 5 question आएगे वो भी वस्तुनिष प्रस यानि option आएगे उसमें आपके कालो के विभिन कालो के यूग प्रवत्तक लेखा उनकी रोचनाय के बारे में पूछेगा ठीक है वही question number second आएगा पहला आएगा गद्य साहित से दूसरा आगा क प्रश नंबर के जिसमें आपको प्रमुक कवी और उनके क्रितियों पर अधारित वस्तुनिष प्रस्थी का optional रहेगा बात करते है question number third जो आपकी 2021 के बोट परिच्छा में आएगा वह रहेगा गदान्सों पर अधारित 5 प्रस्थ क्लियर है वही question number fourth रहेगा पदान्सों प क्या difference है clear है बात करते है six question आएगा यह आपके कहानी पर अधारित रहेगा ठीक है आप पाठकर में इधारित कहानीों का सरांस उद्देश पर अधारित पस रहेगा यह भी आपकी total five marks से रहेगे clear है question number seven रहेगा खंड का के अधारित पर उनका चरित चित्रिट करना रहेगा यह भी पांच नमबर करेगा तो इस तरीके से आपके खंड का में total seven question आएगे ठीक है फिर आपका लागू हो जाएगा खंड का जो पचास अंक करेगा इसमें question number eight का पहला question रहेगा निर्दारीत संस्कित गद्य का संदर्व साइथ हिंदी में अनुआद और खर रहेगा वक्तियां एं मुहावरों के अर्थ यह वाग के प्रयोग क्लियर है फिर दसमा question आपका grammar से आएगा जो संदी रहेगा ठीक है संदी दिर्ग संदी गुर संदी यड संदी इन में से किनी तीन संदी और संदी संदी विछेत करना रहेगा संस्कित सब्दों में विवक्ति के पहचान करने के लिए दो नंबर का आएगा सब्दों में सुच्म अंतर अनेकार्थी सब्द अनेक सब्दों के लिए केवल एक सब्द ये से विखने के लिए आएगा फिर आपका question number 12 आएगा रस ठीक है रस में आपको सिंगार रस करूर रस हास रस वीर रस एम सात रस के ल चंद अलंकार दो प्लस दो प्लस दो छे मांक्स के ये पूछे जाएंगे फिर question number 13 आप का आएगा पत्त्र लेखन ठीक है आपको पत्त्र लेखन करने के लिए आएगा जो छे मांक्स करेगा और question number 14 आप करेगा निबंद से ठीक है तो ये total आपके 2021 के board परिछा में जो जो पर के exam में आएगे फिर यहाँ पर कथा साइथ के निधाड़े ये तीन चप्तर आपके आएगे दुरुयात्रा पंचलाइट बहादूर क्लियर है और इधर आप ले सकते हो खंड का से जो आपका ये सहायक पुस्तक है मुक्ति युक खंड का सत्त की जीत ये आपके से 2,021 बोट परिच्छा के लिए ठीक है तो मैंने जैसे जैसे बताया और इसमें से मैं एक एक टॉपिक आपको क्लियर करते चलूंगा तो आप इसमें को सब्सक्राइब पर करके रखो क्योंको ये यूटूब के हिंदी मीडियम का सब से नमबरन चनल है यहाँ से पढ़ा से ठीक है और सभी सब्सक्राइब की तो आप गूगल प्ली स्टोर पर सर्च करोगे सुभं क्लासिस एप तो वह आ जाएगा तो उसको डाइनलोड करके आप वहां से बहुत सारे फ्री स्टेडी मैटरियल भी डाउनलोड कर सकते हो और साथ में वहां से बैच भी जाइन कर स पांसो निन्ना अंबर पर भी ऑफर चल ला है तो आप इसमें जॉइन कर सकते हो और इतना तो आप एक महिने के अफ्लाइन कोचिंग की एक सब्जेट की देते हो ठीक है तभी आपके पास सुनेरा मौका है आप घर बटे जवरदस्तियारी कर सकते हो तो अगर आपको जुन झाल